स्टूडेंट, मैं दुर्गेश वर्मा आपको मेरे YouTube channel biology classes by Durgesh sir में आपका स्वागत करता हूँ। बच्चों, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ बायो का एक लेसन जिसका नेम है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज। इस लेसन में हम एक टॉपिक कल आपको बताए थे, जो टॉपिक था आपका मलेरिया, और इस मलेरिया टॉपिक में मैंने मलेरिया पैरासाइट प्लाज्मोडियम की लाइफ साइकिल के बारे में भी बताया था। मुझे आशा है कि आपने उस वीडियो को देखा होगा और आपको वह कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो मैं इसी आशा के साथ आज उसी मलेरिया पैरासाइट के लाइफ साइकिल के फिगर के बारे में मैं कुछ बताने जा रहा हूँ कि आप लोग उसके बारे में और भी क्लियर हो जाएँ कि क्या होता है, किस तरीके से लाइफ साइकिल कंप्लीट होता है, क्या कंडीशन बनता है जिससे मलेरिया डिजीज कॉज होता है। तो चलिए इस कंसेप्ट को स्टार्ट करेंगे। ओके,
चलिए बेटा उसको समझते हैं। देखिए स्टार्टिंग कहाँ से हो रहा है, तो आप जहाँ पर आप लोग हैंड देख रहे हैं ये हैंड है, और इस हैंड पर जब आपका मॉस्किटो, फीमेल मॉस्किटो लिख रहा है ना कि when the mosquito bites another human, जब मॉस्किटो किसी दूसरे ह्यूमन को बाइट करता है, another human, sporozoite are injected with bite. तो मॉस्किटो जो होता है, जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि सबसे पहले जब किसी पर्सन को यह मॉस्किटो बाइट करता है, उसके ब्लड को सक करता है, उस टाइम उस ब्लड में जब वह मलेरियल पैरासाइट के इन्फेक्शियस फॉर्म को रिलीज कर देता है, और जब वह इन्फेक्शियस फॉर्म उस पर्सन के बॉडी में जाकर उसके लीवर आरबीसी को ब्रस्ट कर देते हैं, उसके बाद यह मॉस्किटो जब उसके ब्लड को सक करता है उस इन्फेक्टेड पर्सन के, तो उस ब्लड को सक करने के बाद उसके बॉडी में यह मॉस्किटो के गेमेट्स, सॉरी, प्लाज्मोडियम के गेमेट्स उसके बॉडी में चले जाते हैं, और जाने के बाद उसके इंटेस्टाइन और इंटेस्टाइन से में उस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और उनका जब लार्वा बनता है तो वो कहाँ पर आ जाता है, सलाइवरी ग्लैंड्स में। यही कंसेप्ट के बाद यहाँ बताया जा रहा है, बेटा केयरफुली समझिएगा। देखिए क्या कह रहा है, आप समझिए, जो मैंने अभी बताया वही कंसेप्ट यहाँ दिया गया। देखिए when the mosquito bite another human, मतलब इन्फेक्टेड ह्यूमन के ब्लड को लेकर जब मॉस्किटो गया, उसके बॉडी में सब एक्टिविटी हुई, और उसके बाद जब मॉस्किटो दूसरे ह्यूमन को बाइट करता है <coughs> सॉरी, तो बाइट करता है तो उस टाइम क्या होता है कि sporozoites are injected with bite. तो वह स्पोरोजोइट इंजेक्ट हो जाता है किसके साथ, उसके बाइट के साथ। जब वो बाइट करता है उस बाइट के टाइम ही उसके सिलेवरी ग्लैंड से स्पोरोजोइट्स इंटर कर जाता है किसमें, तो अनदर ह्यूमन के बॉडी में। यहाँ तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, एकदम क्लियर हो गया। अब यह ब्लड से होते हुए आगे देख रही है, फिगर बनाया है लीवर का, अच्छे से देखिएगा, लीवर का फिगर बनाया गया। इसमें क्या दिखा रहा है कि पैरासाइट्स का जो स्पोरोजोइट होता है reach the reach the liver through blood. ये ब्लड के थ्रू कहाँ पर पहुँचता है, लीवर में पहुँचता है। देखिएगा लिखा है पैरासाइट, जो पैरासाइट कहने का मतलब आप जानते ही हो, और उस पैरासाइट का जो स्पोरोजोइट्स है वह रीच करता है लीवर में थ्रू ब्लड, ब्लड के थ्रू इंटर कर गया। अब यह ब्लड के थ्रू जब इंटर कर जाता है तो आगे देखिए दिखा रहा the parasite reproduce asexually in the liver cell. तो पैरासाइट वहाँ पर लीवर के सेल के अंदर वह क्या करता है कि एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है, और एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करके ब्रस्टिंग द सेल, सेल को ब्रस्ट कर देता है। जब उसके नंबर बढ़ जाते हैं तो सेल ब्रस्ट हो जाती है, और सेल के ब्रस्ट होने के बाद and release into the blood, और वो किसमें इंटर कर जाता है, ब्लड में इंटर कर जाता है। मतलब लीवर सेल से रिलीज होकर, यह लीवर सेल से रिलीज होकर ब्लड में पहुँच जाता है। यही बातें बताई जा रही है। तो पैरासाइट एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहाँ करता है, तो आप लोग बताओगे लीवर सेल में। और जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन या पैरासाइट करता है तो क्या होता है, लीवर की जो सेल्स होती है वो ब्रस्ट हो जाती है, और लीवर की सेल के ब्रस्ट होने के बाद यह जो एसेक्सुअल पार्ट होता है वह इंटर कर जाता है, रिलीज हो जाता है किसमें, ब्लड में, दैट मीन्स ब्लड में इंटर कर जाता है, ठीक ना। अब क्या होता है, अब समझिएगा बेटा, पैरासाइट रिप्रोड्यूस एसेक्सुअली। अब यह पैरासाइट जो रिप्रोड्यूस करता है asexually in RBC cell, RBC की सेल पे भी यह एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है बेटा, दिया गया है, अच्छे से समझिएगा। आरबीसी की सेल में भी यह एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है, यहाँ दिया गया है, अच्छे से समझिएगा। इसके बाद लिखा गया है bursting the red blood cells, और यह रेड ब्लड सेल्स को क्या कर जाता है, ब्रस्ट कर जाता है, and causing cycle, causing cycle of fever. और इसके बाद यह जब करता है तो फीवर की साइकिल क्या होती है, कॉज होती है या फीवर जो होता है time to time two three days में, जो मैंने बताया था, क्योंकि आरबीसी जब ब्रस्ट होगा उस टाइम एक केमिकल रिलीज होगा, बेटा नाम याद होगा हीमोजीन, याद है कि नहीं? अगर ये नहीं याद है तो एक बार मेरे प्रीवियस वीडियो को देख लीजिएगा। और यही हीमोजीन जो होता है इसके प्रेजेंट होने के कारण जो मैंने बताया था कि थ्री टू फोर डेज के साइकिल के ड्यूरेशन, मतलब थ्री टू फोर डेज में आपका फीवर रिकरिंग होता है, मतलब दोहराता है, दैट मीन साइकिल उसकी चल रही है, ठीक ना। एंड अदर सिम्टम, और अन्य भी सिम्टम्स शो होने लगते हैं जो यहाँ बताया गया है। आगे देखिएगा, release parasite infect new RB new RBC cell, that means अब यह एक आरबीसी सेल को ब्रस्ट किया, वहाँ से निकला, फिर नई आरबीसी सेल को, इस तरीके से आरबीसी सेल को ब्रस्ट करता रहता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता रहता है और अपने नंबर को बढ़ाता रहता है, ठीक ना। इसके बाद क्या होता है कि आरबीसी सेल के अंदर ये सेक्सुअल स्टेज भी होता है, एसेक्सुअल जब इसके नंबर बढ़ जाते हैं और सेक्सुअल स्टेज में ये क्या करता है कि ये गेमिटोसाइट्स को प्रोड्यूस करता है। गेमिटोसाइट्स का मतलब ये होता है, गेमिटो मतलब गेमिट और साइट मतलब सेल। गेमिट की सेल को डेवलप करता है किसमें, आरबीसी में। जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर लेता है तो ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए आप सब लोग को पता है कि गेमिट्स की आवश्यकता होती है, तो यह आरबीसी सेल में गेमिट्स बनाता है सेक्सुअल स्टेज के लिए, और जब गेमिट्स बन जाता है तो यही गेमिट्स जो होता है female mosquito take up gametocyte with blood meal. जब फिर फीमेल मॉस्किटो उसी पर्सन को बाइट करने के लिए आती है और उसके ब्लड को सक करती है, तो उस ब्लड के साथ, ब्लड मील के साथ ये गेमिट्स जो होते हैं वो चले जाते हैं किस में, तो मॉस-, मॉस्किटो के बॉडी के अंदर। मैंने बताया भी है, आप लोग को याद होगा, ठीक ना, कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहाँ होता है। Sexual reproduction that means gametes का फॉर्मेशन होना और वह गेमिट्स का फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, मतलब रिप्रोडक्शन के लिए गेमिट्स तो बनते हैं ह्यूमन बॉडी में, लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंप्लीट कहाँ पर होता है, गेमिट्स बनकर, गेमिट्स फ्यूज कहाँ पर होते हैं। सिंपल कहे तो गेमिट्स का फ्यूजन बेटा कहाँ होता है, तो आप बताओगे फीमेल मॉस्किटो के बॉडी के अंदर होता है, ठीक ना। गेमिट्स तो बन जाते हैं, लेकिन गेमिट्स का फ्यूजन, गेमिट्स का फ्यूजन कहाँ पर होता है, तो वह होता है फीमेल बॉडी के अंदर, ठीक ना। तो वही बता रहा है fertilization and development takes place in mosquito intestine. और जब वो ब्लड को सक कर लिया तो ब्लड से मॉस्किटो के इंटेस्टाइन में चले जाते हैं ये गेमेट्स, और वहाँ पर जाकर फर्टिलाइजेशन होता है, और फर्टिलाइजेशन के बाद फिर डेवलपमेंट होता है इंटेस्टाइन में। और जैसे डेवलपमेंट हो जाएगा तो फिर इन्फेक्टिव फॉर्म स्पोरोजोइट प्रोड्यूस होगा एज अ लार्वा। और जब यह स्पोरोजोइट प्रोड्यूस होगा तो आप डायग्राम में देख सकते हो यहाँ पर स्लेवरी ग्लैंड्स को दिखाया गया है, जहाँ पर स्पोरोजोइट्स देखने को मिल रहे हैं। देख रहे हैं ना, mature infected stage sporozoite escape from intestine and migrate to the mosquito salivary gland. तो यह मॉस्किटो के स्लेवरी ग्लैंड में माइग्रेट कर जाता है, कहाँ से? तो इंटेस्टाइन से। जब क्या कंप्लीट हो जाता है उसका फर्टिलाइजेशन। इसके बाद यह फर्टिलाइजेशन के बाद जब डेवलपमेंट स्टार्ट होता है तो उस डेवलपमेंट में लार्वल स्टेज बनता है, स्पोरोजोइट बनता है। और स्पोरोजोइट स्टेज जब आती है बेटा तो यह स्पोरोजोइट स्टेज में ये कहाँ इंटर कर जाता है, स्लेवरी ग्लैंड में चला जाता है। और वहीं से फिर अगर ये दूसरे पर्सन को या फीमेल मॉस्किटो बाइट करेगी तो उसमें डिजीज कॉज हो जाएगा। तो इस तरीके से मलेरिया डिजीज को स्प्रेडिंग करती है कौन, तो फीमेल मॉस्किटो। और कौन फीमेल मॉस्किटो, एनाफ्लीज। याद रखिएगा। अगर कोई डाउट होगा तो ज़रूर आप लोग मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपके डाउट को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। तो मैंने जो कंसेप्ट दिया आपको क्लियर हो गया होगा। क्या बताया है कि जब किसी फीमेल मॉस्किटो के द्वारा किसी एक पर्सन से दूसरे पर्सन को बाइट करती है, जब एक पर्सन इन्फेक्टेड रहता है तो उस टाइम फीमेल मॉस्किटो के स्पोरोजोइट बाइट के साथ दूसरे पर्सन के ब्लड में चले जाते हैं। और ब्लड के माध्यम से वह कहाँ आते हैं, लीवर में आते हैं। और लीवर में आने के बाद वहाँ लीवर की सेल में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, प्लाज्मोडियम फॉर्म हो जाता है, स्पोरोजोइट प्लाज्मोडियम कन्वर्ट हो जाता है और यही प्लाज्मोडियम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है और बहुत सारी संख्या अपनी बनाता है। और वहाँ बनाने के बाद जब लीवर सेल को ब्रस्ट कर देता है तब फिर ये इंटर कर जाता है कहाँ पर, तो आरबीसी के सेल में। वहाँ भी कुछ समय तक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, एसेक्सुअल रिप्रोड्यूस करता है और अपने नंबर को बढ़ा लेता है। इसके बाद वह सेक्सुअल स्टेज को स्टार्ट करता है और सेक्सुअल स्टेज के टाइम वह पहले गेमिट्स बनाता है आरबीसी की सेल के अंदर और उसके बाद वह गेमिट्स का फर्टिलाइजेशन, अगर गेमिट्स को फीमेल मॉस्किटो नहीं लेकर जाएगी ब्लड से तो आगे की प्रोसेस नहीं होगी। याद रखिएगा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंप्लीट और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में गेमिट्स तो बन जाता है, लेकिन उस गेमिट्स का फर्टिलाइजेशन हमेशा फीमेल मॉस्किटो के बॉडी के अंदर होता है। तो इसलिए गेमिट्स को जब वो लेकर जाएगी तो गेमिट्स जाएँगे और गेमिट्स जाने के बाद इंटेस्टाइन में गेमिट्स का फर्टिलाइजेशन होगा, जाइगोट बनेगा। वही जाइगोट का डेवलपमेंट जब स्टार्ट होगा तो फिर बनेगा लार्वा, और वो लार्वल फॉर्म क्या है, स्पोरोजोइट। और यही स्पोरोजोइट इंटेस्टाइन से कहाँ जाएगा, तो मैंने आपको बताया था यह इंटेस्टाइन से चला जाएगा कहाँ पर, सलाइवरी ग्लैंड में। और सलाइवरी ग्लैंड में से फिर यह दूसरे को जब बाइट करेंगी तो दूसरे में जाएगा। तो यह साइकिल जो रिप्रेजेंट कर रहा है इसमें आपको पता है कि आपका प्लाज्मोडियम की लाइफ साइकिल टू स्टेज में, टू होस्ट में कंप्लीट होता है। पहला जो होस्ट होता है वो ह्यूमन होता है और सेकंड जो होस्ट होता है वो मॉस्किटो होता है। ये सभी बातें आप तैयार रखिएगा। अगर कोई डाउट होगा तो प्लीज़ हमें बताइएगा, मैं आपको क्लियर करूँगा। तो इस तरीके से प्रोटोजोअन, एक प्रोटोजोअन जो ह्यूमन में डिजीज कॉज करता है प्लाज्मोडियम, इसका टॉपिक कंप्लीट होता है। अब इसके बाद नेक्स्ट प्रोटोजोअन के बारे में दिया गया है, आप देख सकते हो। नेक्स्ट प्रोटोजोअन जो है आपके बुक में आप देख सकते हो वो है एंट अमीबा हिस्टोलिटिका। नेक्स्ट क्या है बच्चा, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका। यह भी एक प्रोटोजोअन पैरासाइट है और इसका जो इन्फेक्टिव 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 इन्फेक्शन के लिए जो ह्यूमन का पार्ट है, ह्यूमन का बॉडी का पार्ट जो है वह है लार्ज इंटेस्टाइन। वहाँ पर वह कॉज करता है अमीबियासिस। अमीबियासिस एक टाइप का डिजीज है जिसका अनदर नेम इन ब्रैकेट में दिया गया अमीबिक डिसेंट्री। तो अमीबिक डिसेंट्री अगर पेपर में आ गया बच्चों कि अमीबिक डिसेंट्री को कौन कॉज करता है, तो प्रोटोजोअन कॉज करता है बेटा। और अगर प्रोटोजोअन का नाम पूछ दे तो आप एंट अमीबा हिस्टोलिटिका का नाम जरूर दीजिएगा। और इसके सिम्टम्स क्या होंगे, तो सब कुछ दिया तो गया है बेटा, constipation, abdominal pain, cramps, stool with excess mucus and blood clots. तो जो स्टूल होता है उसके साथ म्यूकस अधिक मात्रा में रिलीज होता है और साथ में ब्लड क्लॉट भी रिलीज होता है, ब्लड के छोटे-छोटे क्लॉट भी रिलीज होते हैं। और इसके स्प्रेड करने का, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ले जाने का काम, ट्रांसमिट करने का काम कौन करती है? तो हाउस फ्लाई करती है। ये आप लोग याद रखिएगा। मतलब हाउस फ्लाई जो है एक तरीके के मैकेनिकल कैरियर का काम करती है, ये आप लोग तैयार रखिएगा, ठीक ना। जो फीकस मैटर से, फीकस से इस, इसको कहाँ पर पहुँचा देती है? फूड प्रोडक्ट पर पहुँचा देती है। आप अक्सर देखते रहते हो बेटा कि मॉस्क जितनी भी हाउस फ्लाई होती है, डिफरेंट डिफरेंट फूड जो बनने होते हैं, फूड आइटम्स, उन पर जाकर बैठती है और उस बैठने के साथ वो क्या करती है कि इसके, इस एंड प्रोटोजोअन को भी लेकर चली जाती है और ले जाकर फूड को फूड में छोड़ देती है, जिससे अगर उस फूड को अगर कोई पर्सन खाता है या वाटर को ड्रिंक करता है तो उसके तो उस तरीके से drinking water and food contaminated by faecal matter are main source of infection दिया गया है कि इन दोनों के द्वारा इन्फेक्शन होता है और इस इन्फेक्शन के कारण, इस इन्फेक्शन के कारण अमीबिक डिसेंट्री होती है और इसको कैरी करने का काम कौन करती है? हाउस फ्लाई करती है। ओके, तो यह तक आपका प्रोटोजोन ख़त्म हो रहा है। अगले वीडियो में मैं आपको अगला टॉपिक एस्केरिस के बारे में बताऊंगा। तो चलिए यहीं पर वीडियो को एंड कर रहा हूँ। अगर कोई डाउट होगा तो ज़रूर पूछिएगा। Okay, thank you.